असलाम अलेकुम दोस्तों वेलकम टू अन्यू वीडियो हम लोग आज आएं साद गोड़ फार्म पे माशाला महभूब भाई यह चलाते हैं आप में से बहुत जन महभूब भाई को जानते भी होंगे हम लोग है साद गोड़ फार्म विच इन पिपपार सिटी जिस्ट्रिक से आप देख पारें जोदपूर में राजिस्तान में सो माशाला यह देख लें आप फोन नंबर भी है भाई का अंदर चलेंगे हम लोग और आपको पूरा फार्म दिखाएंगे महभूब भाई से मिलाएंगे और वीडियो की शुरुवात करेंगे महभूब भाई कब से फ महभूब भाई का लास्टाइम बनाए थे वीडियो याद है आपको बनाए थे और आपके फार्म पे आखे गया हूं ऐसे तो मैं सो यहां पर कपसे फार्म चला रहे हैं आप जोद्पूर दो साल हो गया एंड आप यहां से होलसेलिंग करते हैं कैसा करते पाल के बंब लात करते हैं दोनों करता हूं किसी को यहां से बिच्छे दो माल दे दे देता हैं अभी कितने बक्रे अपने फार्म पे 200 गोड़ सार दैर और सो आई आपका फार्म चेक करते हैं महभूब भाई हमारे साथ जो सक्स हैं प्लीज उनके बारे में बता ही लोगों का इसमाइल भाई सो बर्कत बाइएे यहां के यह परोफर यहां किया है माड़ा जा चाहर सा इसे यह बाहरा से आया तो यह यि नौकल आदमी की हम तक ख़ sad मेली हम पता ही है जी स्धी अफ्टे भख रहने स्व यह एक रहत ब flor क्ने बक्रे mb कम कितने काम कर मां WOW मतलब यही खंव बार ओर सब बहुत भेत्रीन कॉलेटी अन्डूल है एदेग। ये बखरा देखो वह उत ये वाला देखो ये जैनल एग्ष कवर गदबया माशाला है ये मर्यक हॽासिम बैई एदेखो इसको पगड़को बुटी वाले ये बड़े वाले को इसमें यह पकड़ा मोग यह फेलोड़ा बेटा अब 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 कर देखें आप यह सौसों किलों पर बकरे उनकी स्पीड देखें आप लोग यह फखें वाव वाव बरकर बाई सुबा से घूम रहें इतने बड़े बड़े अच्छे बखर यह देखा में तो इसका तु क्रेडिट जाता है इसमाइल भाई को ही और हमारे मेभूब भाई को आपके हाथ में बखरा क्या वज़म्प होगा यह 115-20 किलो क्या बखरा और क्य इसमाइल भाई इसके बारे में बताओ शेयर शेयर यह बस सोज़त की औरिनिल क्या वज़न पर 120 किलो पर यह भी सोज़त है कि मेवाती क्रोस है नहीं सोज़त है और हाइट सबसे आदा इसकी है और बेटा यह बखरा यह बखरा पर इए एक शेक किया है वज़न 110 कीलो मजा और चोड़ दो भवाई बखरों को छोड़ो झोड़ों बखरों को छोड़ों कि इस कलाइमेंट वजो बकरा तयार होता है ना जी तो दूसरे कलाइमेंट वैसे वखरा तयार नहीं होता है जी एक प्लाइमेंट का मावला सब्सक्राइब देखो बकरे देखो मज़ा आगे तो एक ही पट्टी है हमको और भी पट्टिया देखनी है एक पट्टी और निकाल लो बाकी अंदर ही दिखा देंगे इसको हका लो में खड़ा रहता हूं इलो को हका लो अब लिया वहीं अंदर डाला है अब कर वाके मां बख रहे हैं देखें वाह साफ सुत्रे इसमाइब यहां ही से बेच होगे मुंबई लाओ गए परका यहां से कोई गिराक लगता है तो देदो गए तो जोड से बोलो मेरा कैमेरा तुमरे आवाद लेगा नीना दे देंगे न चलो एक गया बन दूसरा बाड़ा उपन दोस्तों एक एक बखरा चेक करें माशाला फिट बख रहें कि यह मेरे साब से 70 किलो के उपर उपर की पट्टी है एक प्लस बता रहे है भाई वाँ यह देखें यह देखो ले एक नंबर यह सारे बख रहे हैं इसके अंदर है अधिस sek تم हैसे सब बोल कर दिले भाई है अधिक मेरा दिद हो रहा मैं भागूं इनके साथ Church Dead Him Renbamad the इक्साहिं धायम्रान भाई when a मेरा दिलो रहा सपाल मैं में भी भागूं इनके साथ fifteen अई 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 एक भी अई नहीं अई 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 जी यह कर लो नेग्स निकालेंगे आई आई परसेंट वाइट बच्चे हैं एक दो जो आपको दिख रहे हैं वो भी बहुत कुपसूरत है एक एक और 90 की बीज की पट्टी है और यहां क्या होता कि वहां से जो फार्मर आते हैं यहां चाट चाट के बच्चे इकटी कर लेते हैं एक बार इसमाइल बाई कोई पूछेंग यह दिसा कोई बेचने वाल है उसको भी पूरी पट्टी बेचेंगे के नहीं है ना बेच देंगे हर तरीके के बक्रे माशाला हर तरीके के आप देखो यह दो बाड़े होगे अब बार निया अंदर है तो दोस्तों तीसरा बाड़ा खुला है सब अंडू है वाँ वाँ हुआ है और भी आ रहे हैं हुआ हुआ है मजा आ गया एक बीस बाइस बख रहोंगे हुआ है कौंसा है उट पकड़ो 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 बेटा इसमाइल भाई इसमें कितने बख रहे हैं इसमाइल भाई का नंबर देंगे हम लोग मैभूब भाई का नंबर देंगे बरकर बाई किसे लगया वो चूज कर के लिए है विल्कुल बिल्कुल चौई एक चुन-चुन के वक्राय लिया वा रहा है इनके साथ भी हुए रहेंगे लिक अपसें डाउन जिंदगी में होत और यह सोजद कॉलिटी में ना क्या बकरा है माशाओल्ला सीना चेक करें बस मैं यह चीज और मजा आ गया अधिक और भी काफी अच्छी अच्छी यह तो इनका फेवरेट है मैं मेरा बताता है आपका फेवरेट कॉन साथ यह में को बहुत अच्छा लग रहा है यह टकला यह जगा यह वह गया दो यह बागी पांच्य बखर अच्छे लग रहे पर यह सबसे अच्छा निए पट् किसी को ब्रीडर के लिए चीए तो भी बेचोंगे ना एकाथ के पूरी पट्टी दो गया को बड़े फार्म वाले को अपनी बख्रियों पर रखना है ले क्या हो ही है वही है मेरा फेवरेट वही है कि लाँ कि देखें बखरा चेक करें आप इस बहुत भारी ब्रीड लाइ इनका है कौन से मतलब यह सब बहुत नामचीन बाड़ों के बखरें लग रहे में को सफेद आख यह सपेद आख हां बरकर वे बाबा जैसे है नहीं हम बदमास बहुत है छोड़ दीजिए छोड़ दीजिए वह मजा आ गया है महां थोड़ जाड़के पास जाते हूं बहु हाँ अक हाँ असे है कि हम आ गया है अनु मादा रहे हैं इम्हां कैसी लगी कौल योटिया है वर यह सब अभी दो दात पे जस्त हूए है और अमुक ने तो अभी दाठ तोड़े हैं इनका एक में इनका वो देखे आपने के जो चेहरे पर रिंकल से हैं बहुत आली शान है बेस्ट ठीक है अंदर कर देते हैं तो दोस्तों तीसरा बाड़ा खोल रहे हम लोग एक क्या क्या वजन रेंज का है वरकप बै तो इसका मतलब तो यह कि अगर यह बख्राइट तक तो मतलब पहुंचेंगे इंद्रेट प्लस इद्दम सफेद माल है देख सकते हैं इसमें सारे खसी हम दो आपको एक बाड़ा अंडूल एक खस की ऐसा बता रहे हैं कि यह बख्राइब का पर्सनल आइथिंग में बख्राइब ने पहला बख्रा दिखा रहे हमको जब से इस्माइल बाई का भी फेवरेट आ गया लो इसमाइल नाम किया रखियो इसका इसका नाम है हमारे शकील बाई जैसे कुपसूरत है गुलाभी है इसका नाम के महमुब बाई स्माइल बाई माशा आलला नाइस कॉलिटी बाकि यह तो इनके नाम से सल्मान और सारुग रखे थे लेकिन वह थोड़ा जाना नहीं वह समत रखो उनके बाड़िगाड के फोन आएं तो दोस्तों एक और बाड़ा देख रहे हैं हम लोग अलग बाड़े देख रहे हैं माशाला घोल बच्चे जिसे खास कर गुजरात में भी बुलते ना लोग चापी पालनपूर में सितपूर में वह कॉलिटी है ना क्या बुलते हैं इम्रान बैं जी बिलबुल गॉलिटी ट्रॉटी चेक करें ना अच्छी है कि सुजट मैं ऐसा नहीं है कि कोई भी बक्र आप तयार करें लोग यह सानी है यह आजू बजू में से प्रोपर ली चांट-चांट के लेके आते हैं यह जंगल में गए और कुछ भी उठाकर लेकर लेकर यह नहीं को नहीं लग रहा है और अच्छे है शूटेबल भी अच्छे है यहां पर इसमाइल भाई खरीदी के टाइम पर पूरी पूरी पट्टी नहीं खरीदे हो ना नहीं में को दिखता है क्योंकि एक बहुत अच्छे अच्छे बगरें पट्टी में खरीदो था हमेशा डाउन ही होता ने पांच आव भी पट्टी बनानी होती है पर सब बकरे माशालल फिट और फाइन तो जब लाए थे क्या वज़न की पट्टी दिए वो उस टाम लाएते, उस टाम तो साड़े 300 किसाब से हमको मिला था यह नहीं क्या वजन के थे है यह तो 25 Kilo वजन गे तो उसके बाद में सब बीमारी भी आई होगी है ना कोछी, बखरी भी खत्म होते हैं वरक किकाम सिंग होते हैं लुट्ट कि का आते हैं ओम खुने और किया पर शेह पानी के खाने में व्हा दे ठांगे बॉट्ट्च अच्छी हम प्रूटन सब्सक्राइब कर देख लिए बहुत मजा है में को तो होफुलिया आपको भी अच्छा ही है ना ब्रीडिंग सेटप भी भाई का तो वह कैसे रहन होता है थोड़ा बताएंगे यह क्या होता है यहां एक चुन-चुन के इनों फिमेल एकटी कर दी और फुर इन एक मन पसंद का विरेडर थोड़िया जी कितने सांदार बच्चे आगे बहुत अच्छे बच्चे आएं काफी छोटोटे बच्चे भी हैं जो आराम करें में दिखा दूंगा जाते हैं बिल्कुल वह देखा बच्चे भी हैं में दिखा देता हैं बटा एकाथ बच्च्छा लेगा उसमें से इम्रा बै आप लेक्टी आप देखा आपने माल इनोंने स्टेफ बाड़े बाड़े जैसे साड़ किलो की पट्टी है फिर स्टेफ पलस वाली है फिर नबबे पलस वाली है स्टेफ बट्टी बना दी जी आई इम्रा में बच्चा दिखाने पीस एक बार अब देखो यह इननने बख्रिया रखी अब यह औरिजिनल वह क्रोस ब्रीड या अग्राबादी पच्चिरा वह नहीं कर रहे हैं यह उल्ली वह क्या प्रेडर भी एक से बाट्री अब शजड़ है जैसे बच्चे तयार करे यह और यह उमर के बाच्चे बेश्ते हैं यह प्यों किसी को बहुत थे बाद भी बच्चे लेना तो आप से बात कर रहें में इसमाइल भाई यह उंट बन रहा आपका दूसरा वाल वेरी ग तो इसमाइल बाइ मैं बच्चे वेश्ते रहते हैं और यह जो बखरे हैं यह जो आपने देखे सारे यह कोई अभी भी ग्राइब टो दे दे दें गार और क्योंकि बॉले इसमाइल बाइब को यह रखो तो रखेंगे लो है ना जो भी पलाए का होगा वो बात कर लेगे सबस क्योंकि अच्छे बख रहे हैं और भाई की जो कीमत रेगी वाजबी रहेगी इंशालला इंशालला रेट क्यों नहीं बता थे क्योंकि होलसेल का काम है अभी फिलाल रेट नहीं बताने कारण बताता हूं जैसे में भूब भी से वेपरी लेते हैं तो आगे किसा बेचेंगे बता देंगे तो वेपरी कैसे बेचेंगे इसलिए रेट ओपन नहीं होती है वह रेट हम फौन पर बताते हैं मैंभूब भाई आपके बहुत शुक्रिया इंशालला मिलेंगे मुंबई में मिलते भी रहते हैं वैसे तो इनके बहुत अच्छे दोस भी हैं हर इंसाम करते है ठीक है स्माइल बहुत बहुत शुक्रिया ठीक है तो वीडियो खत्म करते हैं आप सब की इजाज़त से इंशालला लगर आपका अच्छा दंदा बक्राइद में अल्ला आप सबको अच्छा रखें आमें